तो इस तरह से फारबिसगंज जंक्शन पर काम चल रहा है और काम प्रगति पे है, ज़ोरों शोरों से काम किया जा रहा है। और इस वीडियो में आपको Forbesganj के पूरे अपडेट जानने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो में मैं बता दूं कि दो तीन अपडेट जानने को मिलेगा, तो वीडियो को ध्यान से देखिए। अगर आप फारबिसगंज, सहरसा, दरभंगा कहीं से भी हैं तो आप तक ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर जाना चाहिए। तो आप ये देख रहे हैं फारबिसगंज रेलवे स्टेशन और यहाँ पे अभी हम हैं Forbesganj के दूसरे नंबर प्लेटफॉर्म पर। यहाँ पे आपको दिखाएंगे कैसे काम तेज़ी से चल रहा है और जो अपडेट है इलेक्ट्रिफिकेशन का वो जोगबनी से कटिहार के बीच का है। ये इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य पूरा हो चुका है और इलेक्ट्रिक ट्रेन भी चल रही है। जो सीमांचल एक्सप्रेस है और कोलकाता एक्सप्रेस है, इनमें इलेक्ट्रिफिकेशन का काम तेज़ी से कंप्लीट हो गया और ये इलेक्ट्रिक पर ही चलता है। जी हाँ, जोगबनी से जो सीमांचल एक्सप्रेस डेली चलती है वो इलेक्ट्रिक हो गई है। और जो अभी जोगबनी से कटिहार के बीच डेमू पैसेंजर ट्रेन है, ये अभी डीजल इंजन ही चल रहा है, ऐसा अभी देखा गया है। और जो इस पर कुछ अपडेट होगी तो आपको और भी आने वाले वीडियो में जानने को मिलेगा। और जो फ़िलहाल जो है डेमू पैसेंजर जो जोगबनी से कटिहार जाती है, ये अभी डीजल पर ही चल रही है और शायद जो डीजल की इंजन है अभी उसका लुत्फ़ उठाया जा रहा है और इलेक्ट्रिक वाली जो इसमें इंजन है अभी फ़िलहाल नहीं लगाया गया है। और इस पर अगर कोई अपडेट आएगी तो आपको जानने को मिलेगा, आपके बीच अपडेट लाऊंगा। और जो अपडेट है ये आप देख सकते हैं, तीन नंबर और चार नंबर प्लेटफॉर्म पर कितना तेज़ी से काम किया जा रहा है। और ये काम कंप्लीट होने के बाद फारबिसगंज से सहरसा, दरभंगा और इस पर ट्रेन चलने लगेगी। हालांकि जो है Forbesganj जंक्शन पर अभी तीन चार पर काम चल रहा है। बाकी आगे की जो जगह है सहरसा की रूट है उस पर काम भी हो चुका है और इलेक्ट्रिक का कार्य भी पूरा हो चुका है। बस यहीं से देरी देखा गया है और जो काम है यहाँ पे वो भी तेज़ी से किया जा रहा है। और जो भी कुछ अपडेट होगी आपको इस चैनल पर देखने को मिलेगा। तो अब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाली जो भी अपडेट होगी फारबिसगंज, सहरसा, दरभंगा, कटिहार का आपको इसी चैनल पर देखने को मिल जाएगा। और जो फ़िलहाल जो Forbesganj से सहरसा दरभंगा के जो ट्रेन चलने की उम्मीद है वो अभी दो से ढाई महीने कोई उम्मीद नहीं है। जी हाँ, जिस तरह से काम हो रहा है।